हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं केला के फूल की बहुत ही टेस्टी सब्जी। तो इसके लिए सबसे पहले हमें केला का जो फूल है तो इसे हमें बीनना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इस फूल का सामने का जो ये प्लास्टिक के जैसा जो भाग आपको दिख रहा है इसे हमें निकाल देना है और बीच का जो मोटा डंठल है इसे भी हमें निकाल देना है, क्योंकि ये जो है ये पकते नहीं हैं। तो सभी फूल से इस तरह हम ये दोनों भाग को निकाल देंगे और इसके बाद इनको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर पानी में भिगो देंगे। पानी में इसे भिगो कर हम रात भर रख सकते हैं या फिर इसे तीन चार घंटे के लिए रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि इससे जो इसका कस्सापन है वो दूर हो जाएगा। इसके बाद हम साफ़ पानी लेंगे और उसमें हम इसको बॉईल करेंगे। तो यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी। नमक हल्दी डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हमें इसे अच्छे से बॉईल करना है। इसे तब तक बॉईल करेंगे जब तक केला का जो फूल है ये सॉफ्ट नहीं हो जाता है। तो यहाँ पर हम ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगाकर इसको हम लगभग 10 मिनट के जितना बॉईल करेंगे। इसके बाद हम इसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि केला का जो फूल है ये लगभग पक गया है। तो इसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे और इसको छान लेंगे। उस पानी को भी हमें फेंक देना है। इसके बाद मैं यहाँ पर एक कच्चा केला को छीलकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर पानी में भिगो दी हूँ। इसके बाद हमें चाहिए प्याज। मसाले में हम लेंगे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, जीरा और धनिया। इन सब का हमें पेस्ट बना लेना है। तो इन सबको हम मिक्सर जार में डालकर एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब चलिए हम जल्दी से सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस सब्जी को हम सरसों के तेल में बनाएंगे। तो इसके लिए कढ़ाई में हम डालेंगे सरसों का तेल। तेल हमें थोड़ा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि इसमें हमें केला को फ्राई करना है। तो केला जो है उसको हम तेल में डाल देंगे और आप चाहें तो केला की जगह पर आप आलू भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास केला ना हो तो आप आलू डालकर ये सब्जी बना लीजिए। इसके बाद इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी और केला को हमें एकदम अच्छे से पका लेना है। जब केला सॉफ्ट हो जाए और ये मतलब हल्का सा गोल्डन कलर का हो जाए तो इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसे निकाल देंगे। फिर कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा तेल बचा था तो उसी में हम आगे की ग्रेवी बनाएंगे। तो इसमें यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ तेज़पत्ता। इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे जीरा और जीरा जब अच्छे से तड़क जाए तो फिर इसमें हम डाल देंगे प्याज। प्याज डालकर इसे हमें अच्छे से भूनना है जब तक प्याज जो है वो अच्छे से गुलाबी नहीं हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज जो है ये एकदम अच्छे से भून गया है। तो फिर केला का जो फूल है जिसे हम बॉईल करके रखे थे उसे इसमें डाल देंगे। इसको भी हमें अच्छे से भूनना है तो दो तीन मिनट तक इसे हम भून लेंगे। और यहाँ पर मैं डाल दे रही हूँ नमक, साथ ही साथ थोड़ी सी हल्दी और नमक हल्दी डालकर इसको अच्छे से भून लेना है। आप कलर के लिए इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। तो इसको हम भून लेंगे। इसके बाद जो मसाला का पेस्ट हम तैयार करके रखे थे उसे इसमें डाल देंगे।
इस पेस्ट को हम अच्छे से धोकर डाल देंगे ताकि मसाला जो है वो ज़रा सा भी वेस्ट ना हो और मसाला को अब हम बहुत ही अच्छे से भूनेंगे। ध्यान रहे इस सब्जी में मसाला जो है ये एकदम अच्छे से भूनना चाहिए, तभी सब्जी का टेस्ट आएगा। तो इसको हम मीडियम आंच में चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लेंगे और इसके बाद जो केला को हम फ्राई करके रखे थे तो उसे इसमें हम मिला देंगे। अब केला को भी हम mocha के साथ एक दो मिनट तक भून लेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे पानी। तो पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक से दो कप के जितना पानी डालना है। इसकी हमें ग्रेवी नहीं बनानी है, ये सूखी सब्जी रहेगी क्योंकि ये सूखी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। अगर आप ग्रेवी बनाएंगे तो ये उतनी टेस्टी नहीं लगेगी। इसके बाद हमें यहाँ पर डाल देना है गरम मसाला। तो मैं गरम मसाला को कूट कर डाल रही हूँ और साथ ही साथ इसमें डाल देंगे थोड़ी सी चीनी। इसके बाद क्या करेंगे, सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के जितना घी। घी आप इसमें ज़रूर डालिए। इसके बाद इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगाकर इसे बस एक मिनट तक पकाएंगे। इसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे और ढक्कन हटाकर इसे हम चेक कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो सब्जी है mocha की, वो बहुत ही टेस्टी बनी है। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। तो आपको जब भी kelakaphool मिले आप उसकी सब्जी एक बार मेरे इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। तो बताइए फ्रेंड्स कि आपको ये recipe कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.